नमस्कार आप लोग देख रहे हैं दाख़बरदान निवस कल मुंबई इंडियन्स और KKR के बीच मुकाबला खिला गया था इंडियन प्रेमियर लीग IPL में 11 मैच खतम हो चुके हैं शुकरवार को कोलकाता नाइट राइडर्स ने मुंबई इंडियन्स को 24 रन से हरा दिया इसी के साथ मुंबई 17 सीजन के प्ले आप से बाहर होने वाली पहले टीम बनी टीम नौवे नमबर पर है वही कोलकाता ने दूसरे नमबर पर अपनी सिच्वेशन श्ट्रॉंग कर ली है सुकरवार को कोलकाता नाइट राइडर्स ने पहले बैटिंग करते विए 19.05 बर में 10 विकेट खोकर 179 रन बनाए मुंबई 18.05 उभर में 145 रन बनाकर आल आउट हो गई मुंबई की अब 11 मैचों में महस 3 जीत और 8 हार से 6 ही पॉइंट से टीम केवल रन रेट से बहतर होने के कारण 10 में नमबर पर मौजूद आर सीबी से 1 इस्थानों पर 9 में इस्थान पर है कोलकाता को 10 मैचों में 7 में जीत मिली टीम ने महस 3 मुकाबले गवाए हैं केके आर 14 पॉइंट से साथ पॉइंट टेबल पर दूसरे नमबर पर है वही 27 सीजिन में गुजराट टाइटन्स का सामना रोल चैलेंजस बैंगलूर से होगा बैंगलूर 10 मैचों में 3 जीत और 7 हार से 6 पॉइंट लेकर 10 पॉइंट पर है गुजराट को हराने पर टीम 8 पॉइंट के साथ 8 पॉइंट पर पहुच जाएगी हारने पर RCB भी मुंबई की तरह प्ले आप रेस से बाहर हो जाएगी गुजराट की बात करें तो गुजराट टाइटन्स के 10 मैचों में 4 जीत और 6 हार से 8 पॉइंट है पॉइंट टेवल में सबसे खराब रन रेट की गरण टीम 8 पॉइंट पर रही है वहें मुंबई की जस्पित बुम्रा ने खोलका तक खिलाब 3 विकेट लिए इसी के साथ उनके टूर्णामेंट में और वहें टॉप विकेट टिकर में पहले नंबर पर पहुँच जाएंगे संद्राइजर्स हैदराबाद के नट्राजन 15 विकेट के साथ दूसरे नंबर पर हैं CSK के रितुराज का एकवार 509 रन बनाकर टॉप रन स्कोरर में पहले नंबर पर हैं आजार सीवी के विराट को हुली 10 रन बनाकर टॉप पर पहुँच जाएंगे KKR के सुनियल नरेण ने मुंबए की खिलाब एक छक्का लगाया इसी के साथ टूर्नामेंट के टॉप 6 हीटर में वे पांच में नंबर पर पहुँच गये हैं नरेण के 25 छक्के हो गये हैं संद्राइजस हैदराबाद के हेंडरिक क्लासन पहले और अब इसी एक सर्माद दूस्य नंबर पर हैं क्लासन के 31 और अब इसी के 286 हैं टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा चौकी भी रितु राजगाकवार नहीं लगाए हैं उनके नाम 10 में 4 में 35 चौके हैं आज जिराट को उली 8 चौके लगाकर पहले नंबर पर पहुंच सकते हैं केके आरके फिल सॉल्ट 45 चौकों के साथ चौथे नंबर पर हैं हम और अपडेट्स लेकर एक बाद फिर आपके साथ जुड़ेंगे तब तक के लिए आप दीखते रहें दा खबरदान निवेट स्पोर्स से जुड़ी तवाम खबरों के लिए बने रहें दा खबरदान निवेट के साथ